आज हम बनाने वाले हैं चीरज जो सबकी बहुत इस मेरे घर में तो मेरे किट्स की बहुत इसमें मैंने हाफ कप राइस उसे दोकर वाफ ग्लास पानी में भीगा दिया है दस बंदर में के लिए अब इसके अंदर मैं दालूंगी तो अब जैसे ही यह बॉल होगे राइस अब इसे हम लोग ब्लेंड करेंगे अब हम आपने अमुल ताजा या कोई और यूज की तो उसके अंदर आपका जो टेक्स्च्च्च्र आना चीए तो नहीं आए इसी लिए अब जैसे ही यह बॉल होगे राइस अब इसे हम लोग ब्लेंड करेंगे अब हम 10 एक 5 मिनट बाद ब्लेंड करेंगे और पर इसमें हम डालेंगे शुगर कि अब आपने इसे ब्लेंड कर लिया है और आप देख सकते है कितना अच्छे से ब्लेंड हो चुका है मैरा यह मैंने जाहें तो इसमें मलाई डाल सकते हैं अगर आपको मलाई पसंद है उसका टेस्ट पसंद है तो दाले वरिना आप इवाइद कर सकते इकरोड़ीोच सब्सक्राइब यहाँ मैंने एक कप शुगर ली है जो मैं इसमें दालूँए अगर आप कम खाते हैं कम दाले ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा दालना चाहें ज़्यादा दालें वह यह आपके टेस्ट के उपर डिपेंड करता है हाँ मगर खीर मीठी ही पसंद की जाती है इसलिए मैं यहाँ पर वन कप डाल रही हूं और इसे अब स्लो गैस पे अट लिए फाइफ टू टेंड मिट कशज़टा दालने के जीए दियां रखेंजागा कि व इसे छोड़ा हुड़ा नहीं देना ऴेरा जाये झायका तो के जान तायो को लिए तो उसे 5-10 मित्ट और केसर दालने के बाद पाका लिजिए तो जैसे ही अपने घाटा हो जाएगा तो तो ट्रा-तिक होताella जाएगा वो अपने आप जम जाएगा अब देख सकते हैं चावल कितने अच्छे से बाहर एक पिसा चुके हैं मेरी शुगर्स डिजॉल्व हो चुकी है बिल्कुल और मेरी खीर बिल्कुल तयार है बस सिर्फ अब इसमें मुझे 5-10 मिट्स देनी है जो मैं चलाते वे देती जाओंगे इसके बाद हम इसे ट्रांसफर करेंगे से सोबिंग बाउल में या आपके सी में भी निकालके आपके इसाब से रख सकते हैं जैसे कि यह रेडी हो चुकी है मेरी अगर आप चाहें इसी स्टेज पर थोड़े ड्राइफ रूट्स कट करके दाल सकते हैं और अगर चाहें तो ऊपर से करेंगी कि वह आपकी ही खुद की मर्जी है अब इसे मैं ट्रांसफर करूंगी अपने अच्छे से बाउल में अब इसे थोड़ा थंड़ा होने दूंगी और फ्रीज में डाल दूंगी और इसको सर्फ करेंगे इदम छिल्ड जितना थंड़ा होगा उतना मजा आएगा आप पूरी के साथ करें रेगुलर खाएं वह आपकी मर्जी है और इसके ओपर मैं दालूंगी थोड़ा ड्राइफरूट अब देखें इस पर मैं डाल दूंगी त्रेफरूट और अब थंड़ा होने देंगे अगर आप चाहें दूसरे ड्राइफरूट दालेंगे पर बनाइए और फड़ा फट कमेंट लाइक और शेयर करिए और मुझे बताइए कि यह कैसी बनेगे